Namskar Dosto, welcome to Techno Sahayata. आज की इस वीडियो में मैं आपको Google assistant के पांच ऐसे फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं जिसे जानने के बाद आप Google assistant से और भी बहुत सारे काम आसानी से करवा सकते हैं। तो I am sure इसे जानने के बाद आपको असिस्टेंट यूज़ करने में और मज़ा आने वाला है। तो क्या है वो पांच फीचर्स, जानने के लिए ये वीडियो आप एंड तक देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ पहला फीचर। पहला फीचर ये है, मान लीजिए आप कोई आर्टिकल पढ़ रहे हो और आर्टिकल पढ़ते समय आपको कोई आलस आ जाए और आप अभी आर्टिकल पढ़ना नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि कोई और इस आपके लिए ये आर्टिकल पढ़ के सुना दे, तो आप यहाँ पर आप Google assistant की मदद ले सकते हैं। आपको बोलना है hey Google read this article, या फिर बोल सकते हैं रीड this page. तो आपका ये गूगल ये आर्टिकल को पढ़ देगा।
All right.
जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आप एक पेज खुल जाएगा और इसके बाद ये आपका जो भी आर्टिकल होगा उसे पढ़कर आपको सुनाने लगेगा।
जी बिजनेस से हॉट रेट और ब्लड प्रेशर सेंसर के साथ लावा ने लॉन्च किया नया फीचर फोन, प्राइस पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये।
और आप यहाँ से इस आर्टिकल को पूरे अच्छे तरह से पढ़ सकते हैं।
लेखक मोहिनी केडिया। लावा ने हाल ही में देश में एक हॉट रेट और ब्लड प्रेशर सेंसर इस फीचर के साथ आने वाला लावा पल्स अपने सेगमेंट का पहला फोन है।
और नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे स्पीड लिखा हुआ है, आप यहाँ से स्पीड से स्पीड पे क्लिक करके आप इसके स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
लावा ने हाल ही में देश में एक नया फीचर के साथ आने वाला लावा पल्स अपने सेगमेंट इस फोन में कुछ नए फीचर्स दिए गए हैं।
और यहाँ पर इस एरो पे क्लिक करके आप 10 सेकंड पीछे या फिर इस वाले पे क्लिक करके 30 सेकंड आगे कर सकते हैं।
इसमें हॉट रेट और ब्लड प्रेशर सेंसर दिया गया है। यूजर को अपनी उंगली।
तो ये था पहला फीचर। अब हम चलते हैं दूसरे फीचर की तरफ। दूसरा फीचर ये है कि आप अब Google assistant की मदद से audio message को भी भेज सकते हैं। audio message भेजने के लिए आपको बस बोलना है hey Google send a audio message, और उसके बाद जो भी ऑडियो आप भेजना चाहते हैं और किसे भेजना चाहते हैं वो चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। जैसे मैंने बोला यहाँ पे सेंड अ audio message और उसके बाद मुझे पूछा जा रहा है कि किसे मैं भेजना चाहता हूँ। उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट में जिस भी जिसे भी भेजना है उसका नाम यहाँ पे बोलना है। नाम बोलने के बाद आपको आपके लिए बोला जाएगा कि आप उसे एसएमएस के द्वारा भेजना चाहते हैं या फिर व्हाट्सएप से। आपको दो जो भी चीज़ें करनी है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद वो audio message record होना स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद आप वहाँ से कंफर्म करके उसे भेज सकते हैं। तो आप चलते हैं अब तीसरे फीचर की ओर। तीसरा फीचर ये है कि आप Google assistant से बोलकर कोई भी फ़ोटो या फिर सेल्फी ले सकते हैं। आपको बस बोलना है hey Google take a selfie, या फिर अगर picture चाहिए तो बोलना है टेक अ picture, और ये Google assistant आपका picture या फिर सेल्फी ले लेगा। तो अब चलते हैं अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात करने वाला हूँ। ये फीचर बहुत ही अच्छा है। मान लीजिए आप कोई मान लीजिए आपके आसपास कोई सा भी गाना बज रहा हो और आपको ये गाना जानना है कि ये गाना कौन सा है, इसके बारे में डिटेल निकालनी है, तो आपको क्या करना है, आपको Google assistant की मदद लेनी है और उस वहाँ पे आपको बस बोलना है hey Google what this song, या फिर ये बोल सकते हैं hey Google guess this song.
It's Sundays आते हेयर के घर कब आओगे by Sonu Nigam.
आप ये दोनों चीज़ें command दे सकते हैं। ये दोनों कमांड देने के बाद आपका जो भी होगा Google assistant वो इस गाने को जो भी आसपास बज रहा होगा उसको रिकॉग्नाइज़ करना स्टार्ट कर देगा और उसके बाद आपका जो भी गाना होगा वो आपको रिजल्ट में दिखा दिया जाएगा।
तो चलते हैं अपने पांचवें ट्रिक, पांचवें फीचर की ओर। पांचवा फीचर ये है कि आप Google assistant की मदद से screenshot भी ले सकते हैं। आपको बस बोलना है hey Google take a screenshot. उसके बाद ये आप जिस भी पेज पे होंगे उस पेज का ये screenshot ले लेगा। screenshot लेने के बाद आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि ये screenshot आपके फ़ोन में सेव नहीं होता है, तो आपको जब भी screenshot लें उसके बाद ये पॉपअप शो होता है।
Okay, taking a screenshot.
इस पॉपअप पे आप इसको कॉपी कर लें, या तो शेयर करना है तो तुरंत ही शेयर कर लें। अगर आपने यहाँ पे कैंसिल किया उसके बाद ये आपको screenshot वापस नहीं मिलने वाला है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करिए। और हाँ, आपको कौन सा फीचर सबसे ज़्यादा अच्छा लगा वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं नीचे। और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए। धन्यवाद।